अरमान अरमान को लेते हैं। हाँ जी अरमान।
हेलो।
हाँ जी।
हारिस भाई कैसे हैं आप?
सर बिल्कुल ठीक सर, क्या कहना चाहेंगे आप?
मेरे को कहना नहीं है, बस कुछ पूछना है आपसे, दो तीन सवाल है मेरे।
जी ज़रूर सर।
पहला सवाल तो यह है कि जब मोहम्मद साहब को जो नबूवत मिली वो गारे हिरा में मिली, उससे पहले वो बहुत साल वहां गए, वो गए क्यों? या वो वो वहां जाकर क्या इबादत करते थे? अल्लाह की इबादत करने का तरीका था, खुद मोहम्मद साहब को जिब्राइल ने बताया, तो उससे पहले वो क्या इबादत करते थे वहां से?
वो वो स्पिरिचुअलिटी में थे, यानी ना वो उन, उनके अंदर की एक फितरा थी जिसमें, और जिसको मुसलमान उसको यूज करते हैं कि फितरा थी कि इंसान की फितरा उसको बुलाती है खुदा की तरफ, तो उनको खुदा पे यकीन था। ये मुसलमान जंप मारते हैं क्योंकि इसके ऊपर भी काफी बहस की गई है कि क्या वो बुत परस्त तो नहीं थे, उस पर वो कहते हैं बुत परस्त नहीं थे, मुसलमान ये कहते हैं वो बुत परस्त नहीं थे, वो दीन इब्राहिमी से ताल्लुक रखते थे। तो कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड तो था, लेकिन अब ये बात है नमाज तो नहीं थी, ये जो अल्लाह अकबर हाथ इधर बांध के, ये तो नहीं था।
जी। हाँ हाँ। जी जी। हाँ ये तो नहीं था।
तो क्या करते थे? तो वो बैठ के मेरा ख्याल वो मेडिटेशन वगैरह करते होंगे, अल्लाह मियाँ से बातें करते होंगे, दीवार से बातें, हाँ जी अल्लाह मियाँ जी कोई भेज दो मैनू, जिस तरह सारे maybe he used to do that.
अच्छा, दूसरा सवाल मेरा ये है कि आप लोग और जो भी चैनल है जो मुल्हिद लोगों के, वो बोलते हैं कि मोहम्मद साहब को अपना हुक्म चलाना था लोगों के ऊपर और उन्हें बादशाहत कायम करनी थी, लेकिन अगर हम नॉर्मल तरीके से देखें, कोई भी बादशाह को हम देख लें या किसी किंग को देख लें बड़े को, उसने अपनी बड़ी दौलत इकट्ठी करी, बड़े महलात बनाए, ऐसे मोहम्मद साहब ऐसा कुछ नहीं करा।
ये कहा जाता है ना कि मोहम्मद साहब का, इनसे हम पूछते हैं कि मोहम्मद साहब का जरिया मुआश क्या था, क्या था इनके, क्या थी इनकी आमदनी?
जी।
शुरू में उनकी बेगम का बिजनेस उन्होंने इनहेरिट किया बीबी खदीजा का, बीबी खदीजा फौत हो गई, फिर इसके बाद कोई हमारे पास सबूत नहीं मिलता कि उन्होंने अपना जो बिजनेस था कंटिन्यू रखा।
जी।
तो जो in the equivalent sense of today वो टैक्स पेयर के फंड पे चल रहे थे, और टैक्स पेयर तो नहीं थे उस वक्त, का, काफले लूटे लूटे जाते थे, तो काफले लूट, तो यही बात है। आपको पता है कि जो अटिला द हन था जिसने रोम को नीचे लगा दिया था, वो एक ऐसे सेंट्रल एशिया से कहा जाता है, शायद रोमानिया से आया या उसके और उसी तरफ से आया, ईस्टर्न यूरोप से या या सेंट्रल एशिया से आया अटिला द हन।
जी।
तो उसने वो रोम से ट्रिब्यूट लेता था क्योंकि उसकी इतनी अहमियत थी, वो लेता था जाके काबिज होता था ये, और वो बदले में लेता था सोने चांदी लेता था, लेकिन उनके कोई महल वगैरह नहीं थे क्योंकि वो एक सोसाइटी ऐसी थी कि वहां पे महल वगैरह नहीं थे, और तभी उनको बारबेरियंस वो कहते थे रोमन्स। इसी तरह जब चंगेज खान जाता था खैमों में ही रहता था, उसने पूरी दुनिया को आगे लगा लिया लेकिन रहता खैमों में थे, उसके महल नहीं थे बड़े बड़े।
जी।
तो ये आपकी कल्चर और ये ये जो अरब थे, ये भी कोई इतने कोई ये बिल्डिंगें ऊंची ऊंची बनाने वाले लोग नहीं थे। ये सहरा में रहते थे बेचारे, फजूल किस्म के ही थे। इनके कोई बाथ्स वगैरह नहीं थे। अटिला द हन जब उसने रोम को आगे लगाया तो उसके पास बाथ नहीं थे, यानी जो रोमन बाथ्स जो होते थे जहां पर सारे मिलके स्विमिंग पूल होते थे।
जी।
तो जाहिर बात है उन्होंने वही करना था जो उनके कल्चर का हिस्सा था, लेकिन उनकी जिंदगी तो सफल हो गई।
हुँ, हुँ।
और वहां पे कोई क्लोथिंग फैक्ट्रियां तो नहीं थी कि जो बड़े बड़े वो कपड़े पहनते, तो तो इसलिए ये कोई बात नहीं है। बात ये है कि वो रहते किस तरह थे, उन्होंने उनकी जिंदगी बेहतर हुई कि नहीं हुई। हजरत खदीजा के मरने के फौरन बाद उन्होंने एक चीज पे हाथ हौला नहीं रखा, वो थी औरतें। औरतों का उन्होंने खूब इंजॉय किया। दूसरा, उनके पास ताकत थी, पूरी दुनिया, पूरे उनके इर्द गिर्द के लोग उनके तलवे चाट रहे हैं, लिटरली स्पीकिंग। हदीसें वो बुखारी तबरी में तबरी में वाकयात लिखे हुए किस तरह लोग उनके उन जब मुंह पे छपाटा मारते थे पानी से, जो कतरे निकलते थे लोग उसको पकड़ते थे।
हुँ, हुँ। जी।
लोग ए, ए, एक में उनके वाकयात लिखे, उनके उनके पेशाब अगर किसी ने पी लिया तो उसकी मजम्मत नहीं की उन्होंने। उन्होंने कहा तुम्हारा पेट का दर्द नहीं, तुम जहन्नुम की आग से महफूज हो गए। तो इस तरह की चापलूसियां हो रही हैं। हमारे आजकल के लीडर्स की कोई चापलूसी कर दे तो लोग वो इतने खुश होते हैं, उनको वजारतें दे देते हैं, उनको बड़ी बड़ी पोस्ट दे देते हैं। तो जाहिर बात है ये भी होगा कि जो आपके इसमें और क्या चाहिए हर बंदे ने। अब उनको ये तो नहीं मिल जाने थी कि रोल्स रॉयस की गाड़ी मिल जाए, जो है ही नहीं एक चीज जिसका कॉन्सेप्ट ही नहीं है, तो वो तो नहीं मिलेगा। तो ये ऐसी मुसलमान ड्रामेबाजी करते हैं कि देखो हमने महल वगैरह नहीं बनाए। भाई महल वगैरह बनते ही नहीं थे। और जैसे इस्लाम जब ये लोग गए, जब इन्होंने दुनिया पे कब्जे किए, उनके पहले तो काफिले लूटते थे ना छोटे छोटे से, फिर जब इन्होंने जाके बड़ी बड़ी रियासतों को लूटना शुरू किया तो फिर देख लें इन्होंने बड़े बड़े महल बनाने शुरू कर दिए।
जी। लेकिन अच्छा, मेरा दूसरा सवाल ये है, जैसे कि आपने बोला कि मोहम्मद साहब को औरतों में बहुत दिलचस्पी थी और उसमें जो एक जो बहुत बड़ी स्टोरी है आयशा की, आयशा के साथ उनकी, और हदीसों में भी बहुत मिलता है कि आयशा को अम्मी जान बोलते हैं और मौलाना साहब भी बेचारे बहुत दुआओं में याद रखते हैं अम्मी जान आयशा। तो किसी हदीस में ऐसा कहीं लिखा है कि मोहम्मद साहब को अब्बा जान बोला हो कहीं?
नहीं, ये तो कुरान में लिखा हुआ आपको नहीं है मोहम्मद साहब अब्बा जान नहीं है मुसलमानों के।
मोहम्मद साहब अब्बा जान है?
वो भला उन्होंने क्यों ये शर्त रखी?
तो क्या वो वो क्यों नहीं है?
सुनो तो सही,
मेरा मतलब क्यों नहीं है? जब आयशा अम्मी जान है तो मोहम्मद साहब अब्बा जान क्यों नहीं है?
मैं बताता हूं, मैं बताता हूं, बड़ा मजे का कॉन्सेप्ट, बड़ा मजे का कॉन्सेप्ट है, मैं आपको बताता हूँ।
जी।
<laughs> यही तो कॉमेडी है। हजरत मोहम्मद ने अपनी बीवियों को उम्महातुल मोमिनीन क्यों कहा? उन्होंने इसलिए कहा कि तुम उम्मत मेरे मरने के बाद औरों से शादियां नहीं कर सकती क्योंकि तुम उनकी माएं हो।
नहीं पता। अच्छा।
ये रसूल, ये कुरान की आयत है, ये हदीस वगैरह में कुरान में है कि उम्महातुल मोमिनीन है, इसलिए ये शादियां। तो लॉजिक बनती है, अच्छा फिर आप भी फिर बाप है पूरी उम्मत के, तो रसूल रसूल अल्लाह अगर सारी उम्मत के बाप बन जाते तो शादियां किससे करते?
हाँ, ये तो बात उसकी जी।
अगर वो औरतों को तो उन्होंने माएं इसलिए बना लिया कि कौन अपनी मां से शादी करेगा, अपने आप को बाप बना लेते तो फिर इनसे कौन शादी करता।
<laughs> जी।
तो कुरान की आयत है कि रसूल अल्लाह तुम्हारे बाप नहीं है। उन्होंने लिटरली कहा कि तुम्हारे बाप नहीं है रसूल अल्लाह, लेकिन औरतें जो है वो तुम्हारी माएं हैं, रसूल अल्लाह की बीवियां।
वो तुम्हारी माँ है।
तो ये रसूल अल्लाह ने गेम खेली बड़ी चालाकी से।
और आपको जैसे बताया रसूल अल्लाह को कुछ लोगों को शौक होता है गाड़ियों का, घड़ियों का, स्विमिंग पूलों का, बड़े बड़े महलों का। रसूल अल्लाह को जो शौक था ना सबसे ऊपर, हंड्रेड परसेंट कह रहा हूं, उनको औरतों का शौक था सबसे ज्यादा। रंगीन मिजाज।
अच्छा मेरा
जैसे खदीजा फौत हुई, ठकाठक ऑन एवरेज उन्होंने हर साल में 2.1 शादियां की हजरत खदीजा के मरने के बाद। हजरत खदीजा के वक्त नहीं की, हजरत खदीजा के मरने के बाद ऑन एवरेज उन्होंने 2.1 शादियां हर साल की।
कित क्या क्या कितनी
और लोनियों का हमारे पास रिकॉर्ड नहीं है।
अच्छा टू पॉइंट
और ये और ये उस वक्त के जब बहुत बूढ़े हो चुके थे, अभी तलवार में वो दम नहीं था जो जवानी में था। तो ये मुसलमान यूज करते हैं आर्गुमेंट कि अगर उनको औरतों का शौक था तो जवानी में उन्होंने क्यों नहीं किया ये काम। भाई जवानी में आपका बिजनेस जिस जो आपकी जरिया मुआश है उसकी मालिक जो है वो औरत है, वो आपको नहीं करने देगी ये काम। ये उसका सादा सा जवाब है। चले सर, बहुत शुक्रिया सर।
अच्छा मेरा अच्छा मेरा आखिरी एक, एक सवाल और है बस आखिरी। एक सवाल आखिरी ये है कि जब किसी औरत का हस्बैंड मरता है तो हमारे यहाँ मौलाना लोग बोलते हैं कि इद्दत इद्दत कंपलसरी है और इद्दत का जो मेन लॉजिक है वो बोलते हैं मान लिया अगर वो किसी वजह से हमल में हो दस दिन पंद्रह दिन तो चार महीने में वो चीज बाहर आ जाती है। लेकिन अभी टेक्नोलॉजी आ गई है तो हम तो दस दिन का भी या मैं पंद्रह दिन का भी हम हमल बता सकते हैं। तो अभी यहाँ एक हमारे रिलेटिव की डेथ हुई थी सऊदी में, रिलेटिव का जानने वाला था कोई, अब वो डेढ़ साल से सऊदी से इंडिया में नहीं गया, उसकी उ, उ, उसकी डेथ हो गई सऊदी में, वाइफ उसकी इद्दत वहां कर रही है, तो उसका क्या लॉजिक है, क्यों इद्दत कराई उसकी अब?
ये वही ना, अब क्या करें सर, अब ये ये चीजें लॉजिकल नहीं होती हैं। आपको किसने कहा कि रिलीजन लॉजिकल है? आप लॉजिक क्यों ढूंढते हैं रिलीजन में?
नहीं मौलाना तो देते ना बड़े बड़े लॉजिक कहा कि वो अपनी-
रिलीजन लॉजिकल नहीं, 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 आप बकवास करते हैं। मैं अल्लामा इकबाल, अल्लामा इकबाल करते हैं, मैं अल्लामा इकबाल को की किताब पढ़ रहा हूँ आजकल। अल्लामा इकबाल ने साफ कहा कि इकबाल को और ऐसी जबरदस्त मेंटल जिम्नास्टिक्स उसने उस जमाने में की हुई है।
जी,
मैं हैरान हूँ कि इसको इतना बड़ा शायर मशरिक को इतना बड़ा कहते हैं आलिम पाकिस्तान बर्रे सगीर का पिछले हजार साल में इससे बड़ा कोई नहीं। उसने पहली चैप्टर की पहली पेज पे लिखा हुआ है कि फलसफा जो है आपको फ्री इंक्वायरी कहता है, यानी आप सवाल करें, लॉजिक ढूंढें, अगर लॉजिक नहीं बनती तो छोड़ दें। जो मुतज़िलाइट्स का जो कॉन्सेप्ट था। इकबाल साहब फरमाते हैं कि फेथ जो है, रिलीजन जो है, वो है ही ईमान का नाम, उसके ऊपर सवाल जवाब नहीं होते। फिर छलांग मार के अगले जुमले में कहते हैं, अगले पैराग्राफ में कहते हैं, लेकिन फिर भी हमें इसमें लॉजिक ढूंढनी पड़ेगी।
हम्म,
और फिर लॉजिक जब ढूंढते हैं ये लोग तो आपको पता है फिर वो दिमागी छलांगे मारते रहते हैं इधर उधर की कि औरत को चार शादियों का इसलिए हक नहीं दिया कि पता कैसे चलेगा कि बाप कौन है। अब तो पता चल जाएगा बाप कौन है, तो करने दो, फिर नहीं करते ये।
पता चल जाएगा सही है।
दो, दो नंबर फजूल किस्म की रवायात से साबित होता है कि रसूल अल्लाह को नहीं पता था इन चीजों का कि डीएनए भी कोई चीज होगी एक जमाने में, पता लग जाएगा लोगों को। तो ये जो लॉजिक आपने उस वक्त दी है वो लॉजिक आज अप्लाई नहीं कर सकती। लेकिन नहीं, आप चार बीवियां जायज हैं, चार शोहर जायज नहीं है।
जी
चलें सर, बहुत शुक्रिया, thank you.
okay Bye bye.
मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे Paypal या Patreon पे ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।